It's on! What now? Thanks, Vegeta. Here we go. All right!
Vegito Dragon Ball Z में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर है, उसको कोई भी नहीं हरा सकता। ड्रैगन बॉल सुपर में हमें Vegito की लिमिट्स के बारे में बताया गया, लेकिन क्या Vegito Ultra Ego और Ultra Instinct को साथ में इस्तेमाल कर सकता है? इस वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को लाइक कर दें। So let's go. जब सुपर बू गोहान से लड़ने के लिए गोटेंक्स को एब्जॉर्ब कर लेता है तो वो गोहान को भी हरा देता है, जिसकी वजह से गोकू को पोटारा Fusion के बारे में पता चलता है ओल्ड काई से। ओल्ड काई बताता है कि ये एक परमानेंट Fusion है, पोटारा Fusion ज़्यादा पावरफुल है Fusion डांस से।
It's not just simpler, it's more powerful than fusion, too.
Goku ने सोचा था कि वो गोहान के साथ फ्यूज़ होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। सुपर बू ने गोहान को एब्जॉर्ब कर लिया और वो बूहान बन गया, जिसकी पावर पूरे यूनिवर्स में सबसे ज़्यादा थी। गोकू ने गोहान को खो दिया था, लेकिन किंग यामा की वजह से वेजिटा अर्थ पर आ गया था। गोकू वेजिटा को बताता है कि सुपर बू ने सबको मार दिया है, जिसके बाद वेजिटा Fusion करने के लिए तैयार हो जाता है, जिससे एक अल्टीमेट Fusion बनता है Vegito. Vegito बहुत ज़्यादा पावरफुल और ख़तरनाक था। Vegito का नाम वेजिटा और कैकरॉट से बना है और Vegito गोकू को कैकरॉट कहकर पुकारता है। Vegito सुपर बू की हर टेक्निक को आसानी से हरा देता है, जिसके बाद Vegito सुपर सैयन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है
Call me Super Vegito.
और उसकी सुपर सैयन फॉर्म इतनी पावरफुल होती है कि उसमें इलेक्ट्रिसिटी होती है। पूरे माजिन बू सागा में Vegito सबसे ज़्यादा ताकतवर Fusion होता है, लेकिन जब सुपर बू ने Vegito को एब्जॉर्ब कर लिया तो Vegito सुपर बू की बॉडी के अंदर अनफ्यूज हो जाता है और माना गया कि ये माजिन बू के मैजिक की वजह से होया होगा। फिर ये कैरेक्टर बहुत सारी गेम्स में भी आया, लेकिन हमें ये कैरेक्टर वापस मिला फ्यूचर ट्रंक्स आर्क में, जब फ्यूज्ड ज़मासू सबको मार रहा होता है। वेजिटा और गोकू पोटारा की मदद से फ्यूज होने का सोचते हैं, लेकिन वेजिटा ये करने के लिए तैयार नहीं होता। जिसके बाद यूनिवर्स 10 का सुप्रीम काय बताता है कि पोटारा Fusion मॉर्टल्स के लिए परमानेंट नहीं है, ये सिर्फ 1 घंटे के लिए रहेगा। जिसके बाद हमें वापस देखने को मिलता है Vegito, लेकिन अब गॉड लेवल पर। Vegito super Saiyan blue transformation में फ्यूज्ड ज़मासू को आसानी से हरा देता है, लेकिन जब Vegito अपना फाइनल अटैक करता है, फाइनल कामेहामेहा, तो Vegito अनफ्यूज हो जाता है और यहाँ से Vegito का कैरेक्टर यूजलेस हो जाता है, क्योंकि यूनिवर्स 10 का सुप्रीम का बताता है कि सुपर सैयन ब्लू की पावर से टाइम लिमिट और कम हो गई, जिसका मतलब अगर वो सुपर सैयन ब्लू इस्तेमाल करेंगे तो वो 30 मिनट तक भी Fusion नहीं रख सकते। और फ्यूज ज़मासू के पास रीजनरेट करने की पावर थी, इसकी वजह से Vegito ज़मासू को नहीं हरा पाता। और यहीं से सब लोग Vegito को यूजलेस समझने लग गए, क्योंकि अगर वो सुपर सैयन ब्लू की पावर को इस्तेमाल नहीं कर पा रहा तो वो नेक्स्ट फॉर्म को भी नहीं इस्तेमाल कर पाएगा, जैसे Ultra Instinct और वेजिटा की न्यू फॉर्म Ultra Ego. और जब ड्रैगन बॉल सुपर ब्रॉली आई तो लोगों को लगने लगा कि Gogeta का Fusion ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि वो सुपर सैयन ब्लू को आसानी से इस्तेमाल कर पा रहा था। लेकिन क्या Vegito Ultra Instinct और Ultra Ego को कंबाइन करके Fusion को ज़्यादा वक्त इस्तेमाल कर सकता है? हाँ, क्योंकि सुपर सैयन गॉड और सुपर सैयन ब्लू में सिर्फ गॉड की आती है, लेकिन Ultra Instinct ऐसी टेक्निक्स है जो गॉड्स के ऊपर है, और वेजिटा की गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन की पावर गॉड्स की पावर है, जिसका मतलब गोकू और वेजिटा दोनों गॉड लेवल पर पोटारा Fusion करें तो वो परमानेंट Fusion बन सकते हैं, जो कि इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकता है। लेकिन शायद ऐसा भी हो कि सुप्रीम का ही पोटारा Fusion कर सकते हैं पोटारा से, और अगर वो परमानेंट Vegito बन जाए तो वो वापस कैसे अनफ्यूज़ होंगे? ड्रैगन बॉल्स की मदद से वो वापस अनफ्यूज़ हो सकते हैं, जैसे केबिटो का हुआ था नैमिक के ड्रैगन बॉल्स यूज़ करके। और अगर पोरुंगा या शेनरॉन में इतनी पावर नहीं कि वो इन दोनों को फ्यूज़ कर पाए, तो ड्रैगन बॉल सुपर में हमें एक नया ड्रैगन बॉल्स का सेट देखने को मिला, सुपर ड्रैगन बॉल्स, जो कि कोई भी विश पूरी कर सकता है, जैसे इरेज्ड लोगों को वापस लाना जो कि इम्पॉसिबल है, तो कोई भी ड्रैगन बॉल्स की मदद से उनको अनफ्यूज़ किया जा सकता है। और Ultra Ego और Ultra Instinct की पावर से Vegito की पावर बहुत ज़्यादा हो जाएगी, क्योंकि वो कभी भी अनफ्यूज नहीं होगा, जिससे वो बीरस को भी आसानी से हरा देगा और वीस भी उसके लेवल पर नहीं होगा। क्योंकि Vegito अगर किसी से कमज़ोर है तो वो वेजिटा की Ultra Ego से अपने आप को ताकतवर बना सकता है, और शायद Gogeta Ultra Instinct और Ultra Ego को इस्तेमाल ना कर पाए, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो वो कभी भी Fusion डांस करके किसी भी खतरे को आसानी से हरा देंगे, जबकि पोटारा इयरिंग्स उनको सुप्रीम कैसे लेने होंगे। तो गाइस आपको क्या लगता है, क्या ऐसा होना चाहिए? क्या Vegito को एक परमानेंट Fusion बन जाना चाहिए, और क्या Vegito इस फॉर्म में रह पाएगा? आज की वीडियो के बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।